हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में health concious. मैं आज आपको आम के बारे में बताने जा रही हूँ, आम की गुठली के बारे में आपको बताने जा रही हूँ। आम के फ़ायदों के बारे में तो आप सभी लोग जानते होंगे, लेकिन आज मैं आपको आम की गुठली के फ़ायदों के बारे में बताने जा रही हूँ। फलों का राजा हर किसी को पसंद होता है। गर्मियाँ शुरू होते ही आम आना शुरू हो जाते हैं। लोग इसको हर प्रकार में खाना पसंद करते हैं, लेकिन जितना आम फ़ायदेमंद है उतनी ही इसकी गुठली भी फ़ायदेमंद है। गर्मियों में पसीने और गंदगी से बालों में जुओं का होना एक सामान्य सी बात है, लेकिन आम की गुठली इससे निजात दिलाने में फ़ायदेमंद है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आम की गुठली को सुखाएँ और पीसकर पाउडर बना लें। पाउडर बनाकर इसे किसी डिब्बे में या किसी भी चीज़ में आप इसे रख सकते हैं। इस पाउडर को लें और इसमें नींबू का रस मिलाकर बालों में लगाएं। इससे जुएँ ख़त्म होने में मदद मिलेगी। पेट ख़राब होने पर दस्त लग जाते हैं। ऐसे में आम की गुठली को अच्छी तरह सुखाएं और इसका पाउडर बना लें और इसे एक गिलास पानी में मिलाएं या शहद के साथ भी ले सकते हैं। इससे दस्तों में राहत मिलेगी, सुकून मिलेगा। हाई ब्लड प्रेशर, सीमित मात्रा में आम की गुठली का चूर्ण लेने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से भी हमें निजात मिलती है और दिल की बीमारियों की बीमारियों से भी की समस्या भी हमारी दूर होती है। आम की गुठली दिल की बीमारी में भी कारगर साबित है, रक्तचाप को नियंत्रित रखती है बस, लेकिन इसे थोड़ी ही मात्रा में इसे लेना चाहिए, सिर्फ एक ग्राम के करीब। अधिक मात्रा में इसे ना लें। महिलाओं के लिए भी आम की गुठली का चूर्ण बेहद फ़ायदेमंद है। जिन लड़कियों के पीरियड में ब्लीडिंग ज़्यादा होती है उन औरतों को भी आम की गुठली का चूर्ण दही में मिलाकर थोड़ा सा नमक मिलाकर लेना चाहिए। इससे दर्द में सुकून, दर्द में राहत मिलती है और थोड़ा सा सुकून मिलता है। सो गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पे।